बातिये जंता पार्टी की सरकार दौारा मद्यप्रदेश में जनाशिरवाद यात्रा निकाली जा रही है मद्यप्रदेश के सभी जिलों में जनाशिरवाद यात्रा पहुँच रही है अलग अलग इसके रत बनाये गए हैं, अलग अलग रूट बनाये गया है और हम आपको बता दे मद्प्रदेश के छतरपुर जिले में भी जन अशिरवाद यात्रा पहुँच चुकी है अभी हम आपको बताएं कि कल दिना कठारा तारीक को जन अशिरवाद यात्रा पन्ना से होती हुई अजयगार से होती हुई चंदला विधान सभा में पहुची थी और चंदला विधान सभा में रोट के जरीया रोट सो भी हुआ और बस स्टेंड लवकुष्ट नगर में जन सभा को भी संबोदित किया हम आपको बता दे इसमें जो अतीती रहे हैं अतीतीयों की बात करें तो उसमें बर्जयन शिंग खनिज मंत्री रहे है मंत्री राजेंशुक्ल भी मुख अतीती के रूप में रहे हैं जिन्हों ہیں जन्योंने जंता को संबोधत किया और भाजपा की तना तमाम जो इस पांच वर्स में जो उपलब्दी रही है और जो पूर्ब में भी भाजपा की सरकार रही है उसकी उपलब्दी गिनाई कांग्रेस को काफी वहाँ पर कांग्रेस के जो 18 महीने की सरकार रही उसको कोसा भी गया आज हम बता दे तो आज जो जनासिरवाद यात्रा के अतीती बनाए गए हैं जिसमें प्रभाज ज्छा हैं जो पूर्वराश्टी है उपाद्यक्ष हैं वहीं पर स्रीमती सुधा यादाओं हैं जो सदस पिछड़ा आयोकी हैं पूर्वसांसद भी हैं आज ये 19 तारीक को ये बिधानसभा महराटपूर बिधानसभा होती हुए छतरपूर जो बिधानसभा में एंटर करेगी तब स्यामरा तेगेला निवारी खौप तेगेला हमा फोल लाइन आर्टीयो बस स्टेंड बगोता ललोनी धड़ारी ईशनगर तेराहे पर स्वागत होगा वहीं पर बिजा पूर में भी ये कामसभा होगी जहां पर ये मुक्हा अतीती जो बनाये गए हैं प्रभाज ज्छा हैं और उनके सास सुधा यादाओ हैं मद्ध ब्रदेश आसन के कैमिनेट मंत्री राजिन शुक्ल भी मौजूद हैं जो जहां पर जंता को संबोधत करेंगे ये आसरवाद यात्रा जो निकाली जा रही है ये सभी विधान सभाओं को छूती हुई निकलेगी और यहां पर हम आपको बता दें आज बिजाबर में रात्री विश्राम होगा कल बिजाबर से बड़ा मलेरा की ओर रवाना होगी और बड़ा मलेरा होती हुई टीकमगड की ओर रवाना ह तो इस तरीके से जन आसिरबाद यात्रा जो आ रही है ये इसका रूट रहेगा और यहां पर जगए-जगए स्वागत किया जाएगा कल का जो दरश्च देखे गए हैं काफी बुल्डोजरों से पुस्पवर्शा की गई है जो वहाँ पर काफी भीड भी देखी गई है तो यानि कहीं न कहीं जो प्रत्यासी है या संभावित प्रत्यासी है जिनको भाजपा से टिकेट मिल सकती है जो इनको पूर में मिली थी उनके द्वारा इस यात्रा में शक्ती प्रदर्शन भी दखाया जा रहा है जनता भी जोड़ी जा रही है और कहीं न कहीं ये जो जन जन आसिरवाद का कॉंसेप्ट है ये पिछले बर्ष भी प्रदेश में निकाला गया था और इस बर्ष भी जन आसिरवाद की यात्रा निकाली जा रही है अब देखना यह है कि आगामी विधानसवा चुनाओं में क्या जनता इस आसिरवाद को बनाये रखेगी या नहीं संजवस्ती के साथ सुबह उत्रपाथी पैप्टिक टाइम छतरपूर